ये संसनी खेच तथ्य आये हैं गोवा से आज मैं और मेरे सांसत सहयोगी राफेल घोटाले की अगला रहसे और परतें आपके समक्ष लेकर उपस्थित हुए हैं और अब की बार ये रहसे की परतें उजागर हुई है ये संसनी खेच तथ्य आये हैं गोवा से गोवा के मंत्री मंडल में जिस प्रकार से पूरव रक्षा मंत्री और मौजूदा भाजपा के मुख्य मंत्री मनोर पारिकर जी ने राफेल के रहसियों का रहसे उद्गाटन किया ये पूरा वारता लाप उनके मंत्री विश्वजीत राने की बाच्चीत में अब कैद है राफेल घोटाले में अब गोवा की भाजपा सरकार के मंत्री ने संसनी खेज और चोकाने वाला खुलासा किया है और भ्रष्टाचार की सारी परतें उजागर कर दी है कुछ दिन पूरव हुई इस हंगामेदार बैठक में गहमा गहमी के बीच जिस प्रकार से गंबीर रूप से एस्वस्थ होने के बावजूद गोवा के मुख्यमंत्री के पद पर पदेन रहे शिरी मनोर पारिकर ने कहा कि उनका कोई कुछ नहीं कर सकता क्योंकि राफेल की सारी फाइले उनके पास हैं उनके बेडरूम में उनके फ्लैट के अंदर मुख्यूद है राश्ट्रिय सुरक्षा वे राफेल खरीद घोटाले से जुड़े इस पूरे मामले में भाजपा के मुख्यमंत्री शिरी मनोर पारिकर वे पूरव रक्षा मंत्री उनका यह कहना राफेल के ब्रश्टाचार के सारे आरोपों की आज पुष्टी करता है कि राफेल में हर स्तर पर गड़बड जाला है जिसके लिए चौकीदार ही जिम्मेवार है हमारे मात्र तीन सवाल हैं आज नमबर एक शिरी मोदी जी बताइए देश को कि शिरी मनोहर पारिकर के पास उनके बेडरूम और फ्लैट में राफेल के घोटाले के कौन से राज दफन है सवाल नमबर दो राफेल की फाइलों में वो कौन सा गड़बड जाला या ब्रश्टाचार है जिस पर चौकीदार परदा डाल रहा है और जिसके खत्रे से आज भी जिनतारों से गोवा की सरकार लटक रही है तीसरा सवाल क्या ब्रश्टाचार की इसी कहानी के चलते चौकीदार संयुक्त संसदिय समीती यानि जॉइंट पार्लियमेंटरी कमेटी की प्रोब से इन्वेस्टिगेशन से बच रहे हैं क्योंकि वो भाजप्पा के लोगों को भी जो संयुक्त संसद्य समीती में बहुमत से होंगे उनको राफेल के वरश्टाचार के फाइल और कागजात नहीं दिखाना चाहते अब साफ है के चौकीदार ही चोर है